हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है LLB Videos में। चैप्टर सिक्स के बारे में बात करने वाले हैं। इसमें हम ये बात करेंगे कि आईपीसी की धारा 121 के बारे में। आईपीसी के चैप्टर सिक्स में 121 से लेकर 130 तक की धाराएं दी गई है, जो कि हमें यह बताती है कि ऐसा कोई व्यक्ति जो राज्य के खिलाफ युद्ध करने की कोशिश करता है या युद्ध करता है तो वह एक अपराध की श्रेणी में रखा गया है। इसे आईपीसी की धारा 121 से लेकर आईपीसी की धारा 130 तक डिवाइड किया गया है। तो आज हम बात करेंगे आईपीसी की धारा 121 के बारे में। तो वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आईपीसी की धारा 121 में भारत सरकार के खिलाफ युद्ध करना या फिर युद्ध करने की कोशिश करना या युद्ध करने के लिए किसी को उकसाने से रिलेटेड है। यह कहती है अगर कोई व्यक्ति भारत सरकार के खिलाफ युद्ध करेगा या युद्ध करने की कोशिश करता है या फिर युद्ध करने के लिए किसी को उकसाता है तो वह व्यक्ति आईपीसी की धारा 121 के तहत अपराध करता है। अब हम बात करेंगे आईपीसी की धारा 121 में कितनी सजा है। आईपीसी की धारा 121 के तहत यदि कोई व्यक्ति देश के खिलाफ होने वाली आतंकवादी गतिविधियों में शामिल है तो उस देशद्रोह के लिए सजा का प्रावधान किया गया है। वह यदि कोई व्यक्ति देश के खिलाफ युद्ध जैसे हालात पैदा करता है या युद्ध करता है या फिर लोगों के देश के खिलाफ युद्ध करने के लिए प्रेरित करता है तो उसे उम्र कैद से लेकर फांसी तक की सजा दी जा सकती है। तो उसे मृत्युदंड या फिर आजीवन कारावास से दंडित किया जा सकता है और साथ ही वह आर्थिक दंड से भी उत्तरदायी होगा। यह गैर जमानती और संज्ञेय अपराध है और यह सेशन कोर्ट द्वारा विचारणीय है। यह अपराध समझौता करने योग्य नहीं है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप LLB Videos को फॉलो करें एंड चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.